इतने दिन पीच चुके हैं और कितना इंतजार करें लगता नहीं सरकार कुल्तूर मणी और मुत्तू कुमार को छोड़ेगी और यहाँ जंगल में पुलिस का खत्रा भी बढ़ता ही जा रहा है अब इस आदमी को लेकर हम और नहीं घूम सकते और अगर इसे छोड़ने के कोशिश करेंगे तो पुलिस वाले बोलेंगे कि वीरापन ने डर के इने छोड़ दिया तो फिर आपने इन 23 महनों में बहुत ही अच्छा काम किया है जो रेली काभी लेतारिफ है वीरापन दोनों राजों के लिए सर्दर्द का विशय बन गया है इस पर कोई नो कोई हल ढूनना ही होगा मैंने करनाटक चीफ मिनिस्टर से इसके बारे में बात कर ली है विरापन का केस सुलजाने के लिए तुम्हें जॉइंट स्टीफ चीफ अकॉइंट किया गया है हमारी सरकार की तरफ से कोई दखल अंदाज नहीं होगी तुम्हें पूरी छूट दी गई है और इस किस्से को पूरी तरफ खत्म कर दो ओके मैडम अफिसर वी नीड गुड टीम हमारी टीम के लिए कॉंटीक रहेगा आप ही कुछ सुझाओ दीजिए सर सेंथा वारी कननन ही तू गुड इन इंटेलिजेंस अच्छ इससे पहले भी उसने स्टीफ यले काम किया है ना हां सर किया है बिल्कुल गुड पता गरो कुछ मैसेज देना है आपको कैसा मैसेज सर यह अपने पास रुक अगर कोई भी कभी भी तकलीफ हो तो जरूर याद करना हां यह एक ब्लास्ट में अपना पैर गावा बैठा ओ आइसी इसमें अभी अभी एक इंपोचन्ट इंफोर्मेशन दी है कोई एक्स मिलिटरी मैन शायद इस जंगल में घूमने आ रहा है पता करना होगा कि वो कौन है किप इट उन प्रायरेटी ओके सर्व पाय की तरफ से कोई मैसेज आया है क्या आया है क्या जंगल में काम करने वाले लोग कम हैं तो वीरपन अब चाहता है कि गन चलाने वाले और बं में एक्सपर्ट लोग उसे मिल जाए अगर जेल में ऐसे लोग है तो उनका इंतिजाम करो मदईया मैं हपते दस दिन में फिर से आऊँगा तब तक कोई अची ख़बर सुनाना ठीक है ठीक है चलता हूँ सर ये जो आदमी मदईया से बात कर रहा है वो कौन है एरियवर एक्स मिलेक्टिमेन पिछले दो महीनों से इससे छे बार मिल चुका है सिक्स टाइमस ओके सर जेल में मदईया के करीबी कौन कौन से लोग है नैंटी एट में कोंबतूर बॉम ब्लास्ट हुआ था ना उसका एक्क्यूज्ड उससे बहुत ही क्लोज है कोंबतूर बॉम ब्लास्ट मदन जिसको भी भेजेगा मदाई भरोसा कर लेगा मुझे तो यही लगता है सर जेल में वो लोग साथ ही रहते हैं वो सारी जानकारी आपस में बांट लेते हैं इसलिए मदईया पर विरप्पन पूरा भरोसा करता है वैसे तुम्हारी मा कैसी है अजकल तो बाइपास सरजरी भी होती है वो करवा लो सर मैं भी वही सोच लाता है अब बिल्कुल ठीक है मैड़ा अच्छा कॉपी तो पीजिए हमें उसे अपनी लाइन पर लाना होगा पर सर जिसे वो चुनता है वो हमारे लिए काम करना चाहिए हम ये कर सकते हैं क्यों न हम अपने ट्रेन लड़कों को विरप्पन के पास बेज़ें तुम सभी लोग मेरी बात ध्यान से सुनो तुम सब सुबह चार बज उड़ जाना और दिन में पांच बार नमाज पढ़ना समझे न एस पी संदा मरे कनन आपसे बात करना चाहते हैं अकेले हाँ ठीक है आप जो कहेंगे मैं करूंगा उसके बदले आपको मेरी मदद करने होगी आप मेरी आदमियों को भेजना होगा मदाई की टीम लेडी है सर गड़ अवर बायस जब टक तुम लोग पुलिस वाले थे अब टेरिस्ट हो वन इंपॉर्टन तिंग पुलिस की आखें तेज होती हैं लेकिन टेरिस्ट की आखों में तबाही होती है खौफ होता है जब तुम उनके साथ होगे तुम्हारी आखों में भी हमेशा खौफ देखना चाहिए एनिवे बॉइस इस भी वेरी कॉंशिस गुड लग सर एक बात है हमारे भेजे अंडरकवर एजेंट को करनाटका की स्टेफ पुलिस ने अरेस्ट करके जेल में डाल दिया है उन्हें पता है कि वो हमारा आदमी है नई सर गुड एक काम करो हमारे बाहरी आदमी को बोलो कि उसे बेल पे छोड़ा ले ठीक है विरपन को लड़के चाहिए असलावालेकूं भाई वो तो तुम सभी हो ठीक है जाओ आपना काम करो चलते हैं इन लड़कों को बाहर निकलवाने में मैं इनकी मदद करूँगा पूरी मदद करूँगँ ठीक है ठीक है चार लोग यहाँ से निकलने वाले हैं कहा है वो सुना इधर आओ यही है वो हाँ चलो ठीक है तुम लग निकलो जाओ ठीक है ठीक है देख लिया आपने वीरपन से कहना कि बाकी का इंतिजाम वो खुद कर ले छूटने के वक्त मैं इन अपने साथ ली जाओ ठीक है मिलते हैं ओके ठीक है हाँ चलते हैं आज़ते हो आप मेरे पीचे हाँ इसे नीच जाओ आँ देखे भाई तोड़ा आराम कर ले क्या इतनी जल्दी थक गए वीरपन से मिलना इतना असान है क्या अच्छा ठीक है साब थोड़ा तो आराम करने दो हाँ ठीक है हाँ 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 को रे क्या मिलेटरी तुमारे बॉंक के माहर खिलाडी तो बहुत ही डर्ठपोक निकले अं बॉम फिट करने में ये सारे लड़के बहुत माहिर हैं चलो उठो तुम लोग अब अपने बैग उठालो चलो भाई हम सभी लड़के माहिर हैं हम बॉम लगाएं तो कोई नहीं बच सकता आप बस जगा बता दीजिए कहां लगाने विजय कुमार सर इस बात का कब से इंतजार कर रहा है सपने देख रहा है मुझे पकड़ने के तो मुझे ऐसी जखें लगाओ जहां से वो और उसके साथ ही सीधे पर लोग पहुँच जाएं वो किस तरफ से आएगा भाई वो ज्यादा तर दो रास्तों से आता है एक है निदिपुरा रोड और दूसरा रास्ता है वच्चा दपा देवस्थान रोड नहीं गोविन मैं विजय कुमार को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ तुम बॉम तयार रखो मैं बताओंगा उसे कहां लगाना है